जय हिंद दोस्तों। तो आपको पता ही है एसएससी MTS के एग्ज़ाम स्टार्ट हो गए हैं। ये हम लोगों ने कल का एनालिसिस आप लोगों को कराया था, बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स ने उसको देखा है और कुछ लोगों के नेगेटिव रिव्यूज़ हैं, कुछ के पॉजिटिव। अभी हम लोग करने वाले हैं आज का रिव्यू, यानी कि आज के एग्ज़ाम आपका कैसा गया, आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है और आज के सेशन से आपको कितना फ़ायदा मिलेगा। जिन स्टूडेंट्स को अभी पेपर देना है, मतलब इस तरह के सेशन जो मैं आपको दे रहा हूँ ये एग्जाम एनालिसिस, इससे सिर्फ स्टूडेंट्स का फ़ायदा होगा, नुकसान किसी को नहीं होगा, एक परसेंट भी, ठीक है। तो एसएससी की तरफ से आपको पता है कि कुछ नोटिफिकेशन आया था जिसमें उन्होंने कुछ अपने टर्म्स एंड कंडीशंस बताए कि भाई ये चीज़ें आपको फॉलो करनी है, लेकिन कहीं पर भी ये नहीं लिखा कि आप एग्ज़ाम का एनालिसिस नहीं करा सकते, उनका रिव्यू नहीं दे सकते, बच्चों को आगे ये नहीं बता सकते आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है, किस तरह का पेपर पूछा जा रहा है, ऐसा कहीं पर भी नहीं लिखा है। और अगर लिखा है तो आपसे मेरे मेरे से आगे कोई बात कर ले, ठीक है। तो हम कराने वाले हैं SSC MTS 2024 में 1 अक्टूबर में दो तीन शिफ्ट में पूछे गए क्वेश्चंस और जो भी स्टूडेंट्स पेपर देखे हैं उनके बेस पे हम एग्जाम का एनालिसिस करेंगे। रोक सको तो रोक लो। अब रोकने का सिंपल सा मतलब है कि जो चीज़ इन्होंने मना कर रखी है ऑफिशियली, हम उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं देंगे और उन सब चीज़ों का हम लोग क्या करेंगे, ध्यान रखते हुए आगे की चीज़ें जो आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकती हैं। जैसे मैंने 30 सितंबर का आप लोगों को सब कुछ बताया था कि भैया क्या-क्या हमारे एग्जाम में सिलेबस होता है, कौन-कौन से क्वेश्चंस का क्या-क्या वेटेज रहा, कौन-कौन से क्वेश्चन आपके 30 सितंबर वाले तीन शिफ्ट में पूछे नहीं गए हैं, वो मैंने आपको बता दिया। वॉइस नरेशन से कोई क्वेश्चन नहीं मिला, पीक्यूआरएस से कोई क्वेश्चन नहीं मिला, पैसेज बिल्कुल नहीं मिला, फ्रेजल वर्ब बिल्कुल नहीं मिली, क्या-क्या वेटेज था। आज के पेपर में वेटेज भी बदल गया, क्वेश्चंस के टाइप भी एक दो ऊपर नीचे हुए हैं, ठीक है, वो मैं आपको बता देता हूं। ये तो मैंने कल के एनालिसिस में आपको बताया था। आज के एनालिसिस में मैं आपको क्या बताने वाला हूं, आज मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आप कितने अटेम्प्ट करके आ रहे हो, आपका क्या सेफ स्कोर रह सकता है, कितने अटेम्प्ट्स अच्छे अटेम्प्ट्स हैं, कितने उससे अगर कम अटेम्प्ट्स हैं तो आपका क्या रह सकता है, सारी चीजें बताऊंगा, अटेम्प्ट भी मैं बताऊंगा। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं एसएससी एमटी 2024 में 1 अक्टूबर यानी कि आज जो बच्चों ने पेपर दिए हैं सुबह से, ठीक है, उन सारे स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पर मैं बता रहा हूं कि ये जो देखो वेटेज मैंने लिखा था कल का, वो थोड़ा सा बदल गया है, ठीक है, वेटेज बदल गया है क्योंकि भाई पहले दूसरे पेपर में कहीं ना कहीं बच्चों को एनालिसिस मिल ही जाता है कहीं ना कहीं से, ठीक है। तो इस सब चीजों को देखो, एरर डिटेक्शन के सवाल बढ़ गए हैं, है ना, कल से। तो यहाँ पे सारे के सारे क्वेश्चंस का वेटेज आप लिख लो। सबसे पहले कि आप देखोगे एरर डिटेक्शन के क्वेश्चन जो मैंने अभी कितने बताए थे आपको, देखो पिछली क्लास में, मैं आपको पिछले में बताता हूँ, पहले आप कंपेयर तब भी कर पाओगे। यहाँ पे आप देखोगे एरर डिटेक्शन के सवाल तीन हैं, ठीक है, सेंटेंस इंप्रूवमेंट के तीन हैं, है ना। लेकिन आज की क्लास में, आज के पेपर में जो है एरर डिटेक्शन के ही चार सवाल पूछे गए, ध्यान रखना, ठीक है। तो आपको थोड़ा सा तैयार रह के जाना है। चार सवाल आपके एरर डिटेक्शन के हैं, ठीक है भाई, एरर डिटेक्शन के चार, फिल इन द ब्लैंक्स के भी चार, जबकि दो मैंने बताए थे कि दो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तीन भी पूछे जा रहे हैं, इस बार चार पूछे गए। आज के पेपर में चार चार क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो फिल इन द ब्लैंक्स आप चार कर लो भाई, ठीक है। स्पेलिंग टेस्ट के दो क्वेश्चन एज यूजुअल जो मैंने आपको बताया था, तीन क्वेश्चन कभी दो क्वेश्चन, ठीक है। साइनो एंटो दो दो फिक्स है, ये तो आपको आराम से मिल जाएंगे, दो दो क्वेश्चन आपके साइनो एंटो के हैं। सेंटेंस इंप्रूवमेंट के आपके कितने सवाल है भाई? सेंटेंस इंप्रूवमेंट के आपके दो ही क्वेश्चन मिल रहे हैं, ठीक है। साथ के साथ क्लोज टेस्ट के पांच क्वेश्चन वो तो फिक्स है ही है। वन वर्ड्स के आपके कितने क्वेश्चन है भाई? वन वर्ड्स के आपके सवाल हैं टोटल दो, एक दो क्वेश्चन आगे पीछे हो जाता है, उसकी टेंशन मत लिया करो, ठीक है, एक दो क्वेश्चन ऊपर नीचे हो जाता है। ईडियम्स के आपके क्वेश्चन है दो, दो क्वेश्चन ईडियम के आपके टोटल, टोटल पच्चीस क्वेश्चन है आपका, आप देख लो, ठीक है। थोड़ा सा ऊपर नीचे होता रहता है, कई बार क्या होगा कि वन वर्ड्स बढ़ा देगा तो इधर स्पेलिंग टेस्ट में ऊपर नीचे कर देगा, एरर डिटेक्शन Grammar में आगे पीछे कर देता है। तो ये आपका वेटेज है, टोटल पच्चीस क्वेश्चन हो रहे होंगे, देख लो। यहाँ तक दस क्वेश्चन तो ये हो गए, दस क्वेश्चन हो गए, चार चार आठ दो दस ये हो गए, पांच हो गए, आपके टोटल पच्चीस क्वेश्चन हो गए। अब इसमें एक चीज आप ऐड कर लो कि पैसेज आज भी नहीं पूछा जा रहा, पीक्यूआरएस आज भी नहीं पूछा गया, नरेशन वॉइस का कोई क्वेश्चन नहीं देखने को मिला। मैंने बता दिया था कि एरर डिटेक्शन में सवाल पूछा जा सकता है, वो उसकी गारंटी नहीं है, ठीक है। एमसीक्यूज में एक भी सवाल नहीं पूछा जा रहा है। यहां पे एक चीज का ध्यान रखो, फ्रेजल वर्ब के क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। दो शिफ्ट के पहले और दूसरे शिफ्ट में फ्रेजल वर्ब का क्वेश्चन पूछा जा रहा है। कौन सी फ्रेजल वर्ब पूछी गई ये मैं नहीं बता सकता, हालांकि मेरे पास लिखा हुआ रखा है, ठीक है, क्वेश्चंस भी लिखे हुए रखे हैं। और आज की क्लास में मैं जीएस का भी आपको बताऊंगा कि जीएस में आपके किस किस टॉपिक से सवाल पूछे जा रहे हैं, कैसे कैसे पूछे जा रहे हैं। ये तो आपका english का हो गया, ठीक है। अभी फिलहाल पहले मैं आपको जीएस का बता देता हूं, उसके बाद मैं आपको अटेम्प्ट्स बताऊंगा अगर आप पेपर देने जा रहे हो या देके आए हो। जीएस के बहुत सारे बच्चों ने डिमांड करी कि सर जीएस का थोड़ा सा आइडिया लग जाए तो वो मुझे बता दो। तो देखो सबसे पहले मैं जीएस के कुछ, एक तो मैं इजी और मॉडरेट में ये फर्क बता दूं, इजी मॉडरेट टफ ये पेपर कैसे आते हैं। सिंपल सी बात है, अगर आप प्रिपेयर्ड हो तो पेपर आपको आसान लगेगा, अगर आप प्रिपेयर्ड नहीं हो आपको टफ लगेगा, बात खत्म। अगर आपने सिलेबस को छह महीने भी दिए हैं, थोड़ा बहुत अच्छी तैयारी, अच्छी से तैयारी करी है, आपके दिमाग में घुसती हैं चीजें, तो वो आपको पेपर आसान ही लगेगा। बहुत छोटे लेवल की, बहुत लो लेवल की एक तरीके से जो रेगुलर आप वोकेबलरी पढ़ते हो एसएससी की, वो वोकेबलरी पूछी जाएगी, ठीक है। तो उसमें इजी टफ मॉडरेट जैसा कुछ नहीं है। अगर आप तैयार हैं, तैयारी अच्छी है, आसान लगेगा, तैयारी नहीं है तो टफ लगेगा, सिंपल सी बात है, ठीक है। लेकिन देखा जाए तैयारी के हिसाब से जो बच्चे तैयारी करते हैं, साल छह महीने टाइम देते हैं, उनके हिसाब से पेपर बड़ा ईजी है english का तो अभी तक, ठीक है। जीएस का तो हमेशा से ही आपको टफ लगता है, तो जीएस के बारे में तो हम कहेंगे नहीं, वो तो हमेशा आपको टफ लगता है। उसमें मैं आपको बता दूं कि देखो, एक क्वेश्चन आपका डांस से पूछा गया है तीनों शिफ्ट में रेगुलरली, ठीक है। एक आपका हेडक्वार्टर से पूछा गया, जितना मेरे पास है मैं बस वो बता रहा हूं, अब मैं ये तो नहीं बता रहा कि किसके हेडक्वार्टर से पूछा गया है, ठीक है। हाँ जी, तो हेडक्वार्टर ऐसे लिख लेना, हेडक्वार्टर से कि कौन सी संस्था का हेडक्वार्टर आपसे पूछ लेगा तो वो आप पढ़ के चले जाना। डांस एक क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। वोकेबलरी, ये english की वोकेबलरी थोड़ी सी जनरल वोकेबलरी मैं आपको बता दूं, Vocab बहुत ही जनरल वोकेबलरी पूछी जा रही है जो रेगुलर आप पढ़ते रहते हो, ठीक है। ब्लैक बुक वगैरह से अगर आप पढ़ ले रहे हो, या 18 घंटा 17 घंटा दो क्लासेस मैंने करा रखी है आपको, उनसे पढ़ जाना, ठीक है। जनरल वोकेबलरी आपकी पूछी जा रही है। एक क्वेश्चन आपका ज्योग्राफी से पूछा गया है, मैं आपको आइडिया दे देता हूं कि कैसा क्वेश्चन पूछा जा रहा है। ज्योग्राफी से एक सवाल पूछा गया है कि आ, किसी एक चीज का नाम लिख दिया कि भैया ये चीज कहाँ पर स्थित है, किस देश में। ज्योग्राफी मतलब एक ज्योग्राफिकल क्वेश्चन, आप जीएस मान लो, जनरल स्टडी मान लो, ठीक है। जनरल स्टडी में आपके कई तरह के सवाल बन जाते हैं, तो आप जीएस, कॉमन जीएस में मतलब पूछा गया कि एक चीज का नाम लिख के कि ये किस स्टेट से संबंधित है, तो ऐसा भी एक क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। डैम से, डैम एक क्वेश्चन आपका डैम से पूछा जा रहा है, बांध पड़ जाना भैया, कौन सा बांध कहां पर है, उस बांध का नाम क्या है, इस तरह के बांध से एक सवाल पूछा जा रहा है, ठीक है। राइटर, किस बुक के राइटर, ठीक है, राइटर और ऑथर, ठीक है, ये जरूर पढ़ जाना, ठीक है। बुक्स के जो राइटर्स और ऑथर्स हैं इनसे सवाल पूछे जा रहे हैं, ठीक है। बुक्स के राइटर कौन है और बुक्स के ऑथर कौन है, बुक्स एंड ऑथर्स आपने पढ़े होंगे स्टैटिक में, ठीक है। करंट अफेयर के आपके चार, चार से पांच क्वेश्चन आपके पूछे जा रहे हैं, ठीक है। चार क्वेश्चन मान लो आप, चार से पांच क्वेश्चन करंट अफेयर के पूछे जा रहे हैं, ठीक है। करंट अफेयर सीए से आपके चार से पांच क्वेश्चन मिल जाएंगे। एक गेम से, स्पोर्ट्स से मिला है, ओलंपिक गेम से, ठीक है, जो अभी ओलंपिक गेम्स हुए थे, पेरिस ओलंपिक्स, ओलंपिक्स से एक सवाल पूछा गया है, आप यहाँ पे स्पोर्ट्स लिख लो, खेल से संबंधित सवाल पूछा गया है। इवन मैं आपको बता दूं, खेल से संबंधित, मेडल से संबंधित, ठीक है, मेडल से संबंधित आपका क्वेश्चन पूछा गया है कि कौन सा मेडल किस खिलाड़ी ने जीता है। मैं साफ साफ क्लियरली आपको बता दूं, ठीक है, कि कौन सा मेडल है कि भैया ये गोल्ड मेडल है कि सिल्वर मेडल है, इस तरह का सवाल पूछा गया कि भैया ये वाला मेडल किस किस फील्ड के किस खिलाड़ी ने जीता है, तो इस तरह से आपका सवाल पूछा जाएगा। तो एक तरीके से करंट अफेयर भी है प्लस स्टैटिक भी मान सकते हो खेल से रिलेटेड, ठीक है। एक आपका साइंस में, शायद मुझे नहीं पता है ये केमिस्ट्री में होता है या बायोलॉजी में होता है, ठीक है। एक सवाल आपका साइंस लिख देता हूं कॉमन, ठीक है, जनरल साइंस।
S C I N C E, ठीक है। साइंस से एक क्वेश्चन आपका पूछा जा रहा है, एक क्वेश्चन साइंस में, मुझे आइडिया नहीं है क्वेश्चन किसका है, ये बायोलॉजी में आता है या केमिस्ट्री में आता है, कुछ तो है, ठीक है। तो ये बायोलॉजी या केमिस्ट्री किसी न किसी एक चीज से है, फिजिक्स का नहीं इतना पता है, बायो या केमिस्ट्री का है मुझे आइडिया नहीं है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपका पूछा जा रहा है साइंस से, ठीक है। तो साइंस में भी थोड़े बहुत एमसीक्यूज आप थोड़े लगा लेना। बाकी क्लोज टेस्ट जो english में पूछा जा रहा है ना वो बड़ा आसान सा है, मतलब एक तरीके से आप ये कह सकते हैं स्टोरी बेस्ड जैसा है, हल्की सी ऐसी स्टोरी है जो आपको समझ में आ जाएगी, ठीक है, आसानी से। और Grammar में मैं आप लोगों को बता चुका था कल, Grammar में मैंने आपको बताया था कल, ठीक है। यहाँ पे देख लेते हैं, ये रहा Grammar में मैंने आपको कल बताया आर्टिकल से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, ठीक है। और क्लोज टेस्ट बड़ा ही आसान सा है, क्लोज टेस्ट जो है बहुत ज़्यादा टफ आपका नहीं है। आज की शिफ्ट का भी मैं बता रहा हूँ, आज की शिफ्ट का, ठीक है, एक अक्टूबर का, तो थोड़ा सा ध्यान रखना। ये हो गया बुक्स एंड ऑथर्स हो गए, राइटर हो गए, डैम हो गया, ज्योग्राफी किसी एक सवाल है, और जनरल वोकेबलरी पूछी जा रही है, हेडक्वार्टर से, डांस से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो ये सारी चीज़ें होगी, ठीक है। ये मुझे बायोलॉजी या केमिस्ट्री का है, ये मुझे कंफर्म नहीं है, तो आप देख लेना। साइंस मैंने लिख दिया, कॉमनली एक क्वेश्चन साइंस का है, ठीक है, ठीक है। न्यूक्लियस व्यूक्लियस किस में आते हैं? बायो में आते हैं, तो बायो से रिलेटेड है ये, मान के चलो, ठीक है। हाँ, अब आ जाते हैं कि भैया कौन से सब्जेक्ट में आप कितने क्वेश्चन करके आ रहे हो, मतलब क्या स्कोर है आपका। ये सारा का सारा मैं जीएस का पार्ट बताया, और जीएस अगर आप रेगुलरली पढ़ रहे हो तो ऑब्वियसली यार अच्छा करके आओगे, है ना। हाँ, नॉर्मल अगर आपने जीएस वगैरह कहीं क्लासेस से भी पढ़ा है ना, या किसी नोट से भी पढ़ा है तो भी आप। अब यहाँ पे मैंने अटेम्प्ट्स लगा रखे हैं, आपको भी पता है कि मैथ्स और रीजनिंग का पेपर एक सेक्शन में होता है, english और जीएस का एक में होता है। एक ही बार पेपर होगा लेकिन दो सेक्शन में होगा, दो मॉड्यूल में। पहला क्वालिफाइंग है, मैथ्स और रीजनिंग में आपको क्वालिफाई करना है, तो कभी भी एक्यूरेसी के साथ छेड़छाड़ ना करें, यानी कि आपको क्वेश्चंस की एक्यूरेसी पे ज़्यादा ध्यान देना है, गलत नहीं होना चाहिए। कम सवाल कर लो कोई दिक्कत नहीं, कम मार्क्स आएंगे, स्कोर आपका क्वालिफाई करके सीधे आप दूसरे पेपर में एंटर कर जाओगे। तो आप मैथ्स में सबसे ज़्यादा सवाल गलत होते हैं, तो आपकी जो एक्यूरेसी है वो सही होनी चाहिए। बाकी अटेम्प्ट आपके लगभग 10 से 11 या 12 अटेम्प्ट कर पा रहे हो तो 10 11 12 11 12 अटेम्प्ट कर रहे हो तो अच्छा स्कोर है ये आपका। लेकिन रीजनिंग में यहाँ खींच सकते हो, यहाँ पे मैंने कम स्कोर इसलिए बताया है, कम अटेम्प्ट, क्योंकि रीजनिंग में आप स्कोर खींच सकते हो, ठीक है। वहाँ पे एक्यूरेसी आपकी बढ़ जाती है, टाइम कम होगा ना, जैसे आपके पास टाइम कम है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, एक्यूरेसी सही होनी चाहिए। आप क्वेश्चन कम गलत कम कर लोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि आपका वो क्वालिफाइंग है, ठीक है। तो लगभग 11-12 क्वेश्चन अगर आप मैथ्स में लगा के आ रहे हो, एक्यूरेसी थोड़ी ठीक ठाक है, 80 टू 90% अगर आपके दिमाग में ऐसा है कि सही जाएगा तो आपकी एक्यूरेसी 11-12 क्वेश्चन की अच्छी है मैथ्स में, यानी कि 55 टू 60% भी आपकी एक्यूरेसी वो अटेम्प्ट कर रहे हो अच्छा है। और रीजनिंग में खींच देना भाई, 15 प्लस खींच देना, आपका जो है पेपर अच्छा जाएगा। क्वालिफाई करना है ज़्यादा, मतलब क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। english में क्वेश्चंस का ध्यान रखना, क्योंकि आपका स्कोर जो है वो english और जीएस में बनेगा। जीएस में आप खींच नहीं पाओगे, तो english में एक ही ऑप्शन बच रहा है कि english से आपकी मेरिट बनेगी। तो english में एक्यूरेसी प्लस स्पीड दोनों मेंटेन करते हुए 20 प्लस अटेम्प्ट आपको करने ही करने हैं, ठीक है। हाँ, अगर आप 20 अटेम्प्ट कर ले रहे हो एक्यूरेसी अच्छी है तो भाई साहब आपका पेपर निकला हुआ रखा है, ये मान लो, ठीक है। ट्वेंटी टू ट्वेंटी टू अगर क्वेश्चन भी कर ले रहे हो अच्छी एक्यूरेसी के साथ, तो जीएस में आप पंद्रह से ज्यादा खींच नहीं पाओगे, मुझे लग नहीं रहा पंद्रह सत्रह अगर सही क्वेश्चन है तो। और कोई कोई यार बीस बाईस पच्चीस मार देता है, ये गलत करते हैं, क्योंकि जीएस में ज्यादातर क्वेश्चन गलत होते हैं, तो ज्यादा ना खींचें, उतना ही बढ़िया है। जितने कम अटेम्प्ट करोगे, एक्यूरेसी अच्छी रखोगे तो आपका पेपर बढ़िया जाएगा, ठीक है। और MTS में कंपटीशन आपको पता है, सीजीएल वाले स्टूडेंट्स बैठे होते हैं तो ऑब्वियसली ज्यादा होता है। थोड़ा सा एक्यूरेसी पे ध्यान दें, क्योंकि प्री जो आपका जो सेक्शन ए है वो आपका क्वालिफाइंग है, english और रीजनिंग, english और जीएस में, जीएस में आप कम नंबर लेके आओगे तो english ही बचा आपके पास, तो थोड़ा सा एक्यूरेसी पे थोड़ा ध्यान ज़्यादा देना है आपको, ठीक है। तो जो भी आज की चीज़ें थी भाई एक अक्टूबर की, वो मैंने आप लोगों को बता दी। तीस नवंबर वाला, सॉरी तीस सितंबर वाला, वो मैंने आपको क्लास बताया था, उसमें जो जो चीज़ें मेरे पास थी वो मैंने बता दी, जो बताने लायक है। मैंने किसी तरह का कोई क्वेश्चन आपके सामने डिस्क्लोज नहीं करा, हालांकि मेरे पास बहुत सारे क्वेश्चन आ चुके हैं, बट वो क्वेश्चन शेयर करना थोड़ा ठीक नहीं है, आप भी जानते हो ना। लेकिन हाँ, ये जो हिंट मैंने दी है, जो चीज़ें मैंने आपको बताई हैं जीएस के अंदर किस सेक्शन, क्योंकि आप लोग एग्जाम टाइम पे कंफ्यूज रहते हैं कि सर मुझे इस टाइम पे सबसे ज़्यादा कौन सी चीज़ें पढ़नी चाहिए, तो आपको यहाँ पे थोड़ा ध्यान देना है, है ना। इस चीज़ की तरफ देख लो, इसका स्क्रीनशॉट वगैरह ले लो। बांध हो गया, हेडक्वार्टर हो गया, ज्योग्राफी हो गया आपका, डांस से और खेल से जो अभी पूछा जा रहा है क्वेश्चन, मैंने बताया ओलंपिक से रिलेटेड, तो इन सब चीज़ों को पढ़ जाते हो, वोकेबलरी जनरल पढ़ लेते हो, Vocab पे सबसे ज़्यादा कमांड रखना और प्रैक्टिस एरर डिटेक्शन की करते रहना, ठीक है। इनमें से आपकी एक्यूरेसी बन जाएगी। यही दो पेपर हैं आपके यार, जीएस और english, इसमें आप अच्छा स्कोर करोगे, इसी से आपकी मेरिट लगेगी, ठीक है। तो I hope कि आज का ये जो छोटा सा वीडियो है ये आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। मर्यादा में रह के हम चीज़ों को आपके सामने रख रहे हैं। Thank you so much, see you in the next session, bye bye, take care. किसी तरह की जानकारी के लिए अगर आपको देखो, आपको कोई जानकारी लेनी है, ठीक है, seven three five one seven zero six eight eight three, यहां पे मैंने आप लोगों के लिए ना, आप मेरे इस कॉन्टैक्ट नंबर पे आप मेरे साथ जुड़ना, मैं आप लोगों को MTS के लिए कुछ स्पेशल क्लास दूंगा, MTS के लिए स्पेशल क्लासेस देने वाला हूं, ठीक है, ठीक है, स्पेशल क्लास है, हाँ स्पेशल क्लास, ठीक है, स्पेशल क्लासेस मैं आप लोगों को MTS के लिए दूंगा। आप इस कॉन्टैक्ट नंबर पे जानकारी लेना और किसी भी तरह के कोर्स वगैरह की जानकारी कुछ भी लेनी है, हमारे Open Study APP पे सारे के सारे कोर्सेज चलते हैं। अगर कोई जानकारी आपको लेनी है, किसी तरह की क्लासेस लेनी है, पीडीएफ वगैरह कुछ भी आपको चाहिए, स्टडी मटेरियल एग्जाम के लिए, आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। चलो bye bye, take care, thank you.